Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय में विभिन्न पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। यदि आप हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय में एक प्रतिष्ठित नौकरी लेना चाहते हैं तो यहाँ पे हम आपको बता दें कि आपको अच्छे से तैयारी करनी होगी, क्योंकि जो इस टेस्ट का कनेक्ट होगा वो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करेगी, यानी कि आपको नेशनल लेवल का कंपटीशन यहाँ पर फेस करना है। लेकिन आप में क्लेवर है, आप में इंटेलिजेंस है, आप में पढ़ने की आदत है, आप में मेहनत करने की प्रवृत्ति है, तो निश्चित तौर पर आप हिमाचल प्रदेश के केंद्रीय विश्वविद्यालय में Hindi translator, private secretary, security officer, personal assistant, cook, kitchen attendant, hostel attendant, laboratory assistant, laboratory attendant, library attendant, multitasking staff, statistical assistant, upper division clerk, lower division clerk, security inspector, lower division clerk और लेबोरेटरी अटेंडेंट। इसके अलावा हम आपको यहाँ पर बता दें जो क्लर्कों की पोस्टें हैं इसके लिए भी आपका देखिए टेस्ट होगा। संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में आपको देंगे, लेकिन उससे पहले आपको कुछ महत्वपूर्ण डेट्स याद करनी है और कैसे आपको अप्लाई करना होगा उसके बारे में बता दें। देखिए, online submission of application form की यदि हम बात करें एक दिसंबर से लेकर 21 दिसंबर 2023 तक के रहेगा, तो आप डिले मत कीजिएगा, डायरेक्टली आप जाकर किस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। <clears throat> देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको देखिए यहाँ पे वेबसाइट के एड्रेस भी दिए गए हैं, C U R E C T dot N T A online dot in. इस लिंक के ऊपर आपको जाना होगा। इस लिंक के ऊपर जाकर के आपको ये एडवर्टीजमेंट मिल जाएगी। उसके बाद आप देखिए इसको आगे की जो प्रोसेस है आप उसे फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे देखिए एक और वेबसाइट भी बताई गई है, exams dot N T A dot A C dot in. इस वेबसाइट को भी आप एक्सप्लोर कर लीजिएगा। यदि हम फीस की बात करें तो देखिए जो वैकेंसीज यहाँ पे <clears throat> ग्रुप वाइज डिवाइड की गई है, ए बी सी सी श्रेणी ने दिया गया है। ए श्रेणी में जनरल कैटेगरी के लिए पंद्रह सौ रुपये, एस सी एस टी और अदर्स के लिए यहाँ पे देखिए वन थाउजेंड रखी गई है। ग्रुप बी की यदि हम general category O B C E W S की बात करें एक हज़ार रुपये, अन्य रिजर्व कैटेगरी की फीस छः सौ रुपये है। इसी तरह से सी के ग्रुप कैटेगरी के लिए भी जनरल और O B C E W S के अभ्यर्थियों को एक हज़ार रुपये और अन्य कैटेगरी के अभ्यर्थियों को सिक्स हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे देने होंगे। अब देखिए जब आप इस फॉर्म को फिलअप करेंगे तो जो भी आपकी क्वालिफिकेशन बनती है उसके आधार पे आप चयन कर लीजिएगा, और जिस वैकेंसीज़ के लिए आप क्वालिफाई करना चाहते हैं उसकी वैकेंसीज़ आप यहाँ से देख सकते हैं कि इसमें कितनी वैकेंसीज़ ये निकली हुई है। देखिए आपको बता दें एच पी जो केंद्रीय विश्वविद्यालय शिमला में है, हिमाचल प्रदेश में एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय है। यदि हम इस विश्वविद्यालय की बात करें देखिए एक प्रतिष्ठित नौकरी होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा देखिए जो इस विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। यूजीसी अप्रूव्ड ये वैकेंसीज है, यूएसटी यूजीसी अप्रूव्ड विश्वविद्यालय है जिसके अंदर से ये वैकेंसीज निकली हुई है। तो आप यहाँ पे एक अच्छे तरीके से यदि आप तैयारी करेंगे तो निश्चित तौर पे आपको लाभ मिलेगा। तो आइए बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। यदि हम हिंदी ट्रांसलेटर की बात करें तो आपके पास देखिए मास्टर डिग्री होना चाहिए हिंदी में, ये यहाँ पे मैंडेटरी किया गया है। इसके अलावा यदि हम बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए आप नेक्स्ट यहाँ पे <clears throat> जो बात कही गई है, अगली वैकेंसी है प्राइवेट सेक्रेटरी की। तो उसके लिए देखिए आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए, तीन से पाँच वर्ष का आपका पर्सनल असिस्टेंट या स्टेनोग्राफर का आपके पास अनुभव होना चाहिए। इसके अलावा आपको इंग्लिश हिंदी में स्टेनोग्राफी स्पीड 120 पर वर्ड्स मांग यहाँ पे मांगी गई है। आ, उसके अलावा आपको हिंदी में टाइपिंग स्पीड भी आपकी होनी चाहिए और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर भी यहाँ पे मैंडेटरी किया गया है। सिक्योरिटी ऑफिसर की यदि हम बात करें तो सिक्योरिटी ऑफिसर के लिए देखिए बैचलर डिग्री का होना यहाँ पे ज़रूरी है और पाँच साल का यहाँ पे सिक्योरिटी सुपरवाइजर, सिक्योरिटी या सुपरवाइजर पोजीशन एटसेट्रा का अनुभव भी मांगा गया है। <clears throat> इसके अलावा यदि हम यहाँ पर बात करें पर्सनल असिस्टेंट की वैकेंसीज की तो इसके लिए देखिए bachelor degree in any discipline यदि आपके पास है, उसके बाद आपकी स्टेनोग्राफी में भी आपकी देखिए एक प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए। उसके बाद आपको इंग्लिश और हिंदी में टाइपिंग भी आनी चाहिए और two years experience as stenographer आपके पास होना चाहिए। आगे हम बात करें कुक की वैकेंसी के लिए तो आप सिंपली मैट्रिक पास है तो आप केंद्रीय विश्वविद्यालय में कुक के पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। ITI trade certificate in bakeries and confectionery one year का आपके पास होना चाहिए। थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मांगा गया है। किचन अटेंडेंट की बात करें तो आप सिंपली मैट्रिक पास है। देखिए किचन अटेंडेंट के लिए सिर्फ मैट्रिक पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन निर्धारित की गई है और इसके अलावा यदि आपने आईटीआई किया है या फिर टू इयर्स का एक्सपीरियंस इन कुकिंग का भी होना यहाँ पे मैंडेटरी किया है। या तो आप देखिए सिंपली मैट्रिक पास है तब भी आप कुकिंग अटेंडेंट के लिए आवेदन कर सकते हैं। हॉस्टल अटेंडेंट की यदि हम बात करें <clears throat> सेम इसके लिए भी आप मैट्रिक पास होने चाहिए या फिर आपने आईटीआई या एटलीस्ट टू इयर्स का यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तब भी आप एलिजिबल है। लेबोरेटरी असिस्टेंट की यदि हम बात करें तो लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए देखिए bachelor degrees with minimum two years of working and maintenance experience आपके पास होना चाहिए तो आप लेबोरेटरी असिस्टेंट के पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेबोरेटरी अटेंडेंट की जो अन्य ग्रुप सी की वैकेंसीज है उसके लिए सिंपली प्लस टू पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन रखी गई है या matric from any recognise central या state board with science as a one of the subject यदि आपने किया है तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे।
इसके अलावा लाइब्रेरी अटेंडेंट की बात करें तो प्लस टू पास और आपके पास लाइब्रेरी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। One year experience in university college education institution का यहाँ पे मैंडेटरी किया गया है। <clears throat> इसके अलावा मल्टी टास्क स्टाफ की बात करें तो इसके लिए मैट्रिक पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन रखी गई है। यदि आप मैट्रिक पास है और आपकी आयु सीमा बत्तीस बरस से कम है तो आप सीधे केंद्रीय विश्वविद्यालय में मल्टी टास्क स्टाफ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टैटिकल असिस्टेंट के लिए बैचलर डिग्री इन स्टैटिक्स रखी गई है, बैचलर डिग्री इन मैथमेटिक्स है, बैचलर डिग्री इन इकोनॉमिक्स या कॉमर्स है, तब भी आप एलिजिबल है। अपर डिवीजन क्लर्क की यदि हम बात करें, केंद्रीय विश्वविद्यालय में यदि आप क्लर्क बनना चाहते हैं तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, टू इयर्स का आपके पास यहाँ पे लोअर डिवीजन क्लर्क का अनुभव होना चाहिए और आपकी जो <clears throat> टाइपिंग स्पीड है इंग्लिश में पैंतीस और हिंदी में यहाँ पर देखिए तीस रखी गई है, लेकिन दोनों में से आपको कोई एक ही टाइपिंग स्पीड आपकी होगी तब भी आप इसके लिए एलिजिबल है, क्योंकि यहाँ पे और शब्द की बात की गई है। अंग्रेजी में पैंतीस वर्ड पर मिनट और हिंदी में यहाँ पर तीस वर्ड्स पर मिनट मांगे गए हैं। ये बात की जा रही है अपर डिवीजन क्लर्क की, याद रखिएगा अपर डिवीजन क्लर्क के लिए आपके पास बैचलर डिग्री और टू इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। स्पीड आपकी यहाँ पे इंग्लिश में पैंतीस, हिंदी में तीस वर्ड निर्धारित की गई है। लोअर डिवीजन के लिए भी देखिए सेम यहाँ पर बैचलर डिग्री मांगी गई है, इंग्लिश में आपकी टाइपिंग स्पीड थर्टी पर थर्टी फाइव पर वर्ड्स मांगे गए हैं, हिंदी में यदि हम बात करें तो यहाँ पर तीस वर्ड्स ही मांगे गए हैं। अब देखिए यहाँ पे सिक्योरिटी इंस्पेक्टर के लिए bachelor degree from recognised university होना चाहिए, या फिर आपके पास होल्डिंग अ वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस है एलएमबी या मोटरसाइकिल का, तब भी आप एलिजिबल हैं। <clears throat> देखिए आपको समय रहते ये अप्लाई करना है और देखिए जो भी यहाँ पे इसकी प्रोसेस होगी उसी के आधार पर फिर आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। एडमिट कार्ड जारी करने के बाद फिर आपको परीक्षा में बैठने हैं, अच्छे मार्क्स आपको लेने हैं और उसके बाद आप आगे की प्रोसेस के लिए एलिजिबल रहेंगे। आइए बात करते हैं किस तरह का पेपर यहाँ पे आएगा, कहाँ से आप तैयारी करेंगे, कौन-कौन सी किताबें आपके लिए इसके लिए हेल्पफुल रहने वाली है। तो देखिए ग्रुप बी के लिए जो एग्जामिनेशन यहाँ पर निर्धारित किया गया है उसमें देखिए जनरल अवेयरनेस के आपको 20 क्वेश्चन 20 यहाँ पे मार्क्स का रहेगा। यदि हम बात करें तो देखिए reasoning reasoning and general intelligence के भी 20 मार्क्स है, मैथमेटिकल एबिलिटी 20 की रहेगी, कंप्यूटर नॉलेज 20 की है, हिंदी और इंग्लिश यहाँ पे 20 नंबर की रहेगी। कुल मिलाकर के यदि इस टेस्ट की हम बात करें ग्रुप बी के लिए तो आपका देखिए 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 ही ये मार्क्स रहेंगे और आपको देखिए ये 120 मिनट में यानी 2 घंटे में आपको ये पेपर पूरा करना है।
उसके बाद आप स्टेज टू में जाएंगे, जहां पर आपको एसे राइटिंग करनी है। 300 वर्ड्स आपने लिखने हैं, 20 नंबर का रहेगा। लेटर राइटिंग के 20 नंबर है, कॉम्प्रिहेंशन के 20 नंबर है। हिंदी इंग्लिश टू हिंदी में देखिए 100 वर्ड्स ईच आपको यहाँ पे लिखने होंगे, 20 मार्क्स रहेंगे। ड्राफ्टिंग के भी 20 मार्क्स यहाँ पे निर्धारित किए गए हैं। <clears throat> टोटल 5 क्वेश्चन रहेंगे, हर क्वेश्चन आपका 20 नंबर का रहेगा, 100 मार्क्स इसके निर्धारित किए गए हैं। और देखिए आपको बता दें जो सेकंड पेपर है आपका एक क्वालिफाइंग इन नेचर का है, जस्ट आपको इसको क्वालिफाई ही करना होगा। <clears throat> आइए बात करते हैं ग्रुप सी की वैकेंसीज के लिए। तो आपको यहाँ पे जनरल अवेयरनेस 20 मार्क्स का रहेगा। रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस की हम बात करें, ये भी आपका 20 नंबर का रहेगा। मैथमेटिकल एबिलिटी का भी 20 नंबर का है, कंप्यूटर नॉलेज 20 नंबर का है, हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज है आपकी 20 नंबर की रहेगी। तो देखिए 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 ही आपके मार्क्स है। इस पेपर के लिए भी आपको यहाँ पे आ, दो घंटे दिए जाएंगे और ये एग्ज़ाम ये देखिए आपको क्वालिफाई करना है, मेरिट में आना है। उसके बाद आपका स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट होगा, वेयर एवर एप्लीकेबल, ये एक आपका सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का ही रहेगा। तो देखिए ये थी यहाँ पे आपकी कैटेगरी वाइज यहाँ पे हमारी टीम के द्वारा आपको पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई। आप देखिए अब तैयारी कैसे करेंगे, कहाँ से आप तैयारी करेंगे, तो आप एक वेबसाइट का एड्रेस लिख लीजिए। ये वेबसाइट आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है और इस वेबसाइट का एड्रेस आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इस वेबसाइट का नाम है W W W dot elite E L I T E S T U D Y dot co dot in. इस वेबसाइट को आप विजिट कीजिएगा। जब आप इस वेबसाइट को विजिट करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको बहुत सी बेहतरीन अच्छी अच्छी किताबें मिलेगी। इन किताबों के साथ में आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं, अच्छे से आप अपनी तैयारी को कर सकते हैं। और देखिए क्लर्क के लिए आपको जो हमारी हिमाचल प्रदेश सचिवालय परीक्षा की किताब है वो आपके लिए सफिशेंट रहेगी, तो आप उस किताब के साथ क्लर्क की परीक्षा की तैयारी भी कर सकते हो। इस वीडियो की जो पीडीएफ है ये पूरी के पूरी आपको कंप्लीट वीडियो पीडीएफ मिलेगी। टेलीग्राम पे जाइए, वहाँ पे टाइप कीजिए Elite Study, उस ग्रुप में पूरी के पूरी पीडीएफ को डाल दिया जाएगा। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.